Hello everyone, I am Ankit Kumar and I welcome you all to Education Circuit. और आज हम सभी कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन, सभी गवर्नमेंट एग्जामिनेशंस में पूछे जाने वाले एक ऐसे इंपॉर्टेंट एंड ट्रिकी क्वेश्चन को देखेंगे जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और ये ऑलमोस्ट सभी एग्जामिनेशंस में अक्सर पूछा जाता है। यदि आपको इसके सोल्व करने का तरीका आता है तो आप इसको बड़े आसानी से सोल्व कर लेंगे और यदि आपको इसका तरीका नहीं मालूम है तो आप इसमें कुछ भी नहीं कर पाएंगे। ये आपके लिए नील बटे सन्नाटा होगा। आप इसमें अपना टाइम लगाते रहेंगे और आपका टाइम वेस्ट होता जाएगा, लेकिन उसके भी बाद कोई गारंटी नहीं है कि क्वेश्चन आपका सही हो जाएगा। और क्वेश्चन क्या होता है कि वो किसी एक पर्टिकुलर डेट पर बोल देता है कि यदि एक फरवरी को मंगलवार था तो 6 जून को कौन सा दिन होगा। तो आज हम देखेंगे कि जब भी हमारा इस टाइप के क्वेश्चन से सामना हो, हम इसको कैसे with in a few seconds बड़े आसानी से बहुत तेज़ी से सॉल्व करते हैं। ओके, सो प्लीज़ एंड तक बने रहिए। इस क्वेश्चन का कॉन्सेप्ट हम बहुत अच्छे से क्लियर करेंगे और ये वीडियो देखने के बाद में ये क्वेश्चन आपका कभी भी मिस नहीं होगा। ऑलराइट, चलिए शुरू करते हैं। And before starting subscribe and bell icon पर क्लिक करना मत भूलिए और ऑल नोटिफिकेशन को एक्टिव कर लीजिए, जिससे कि आपको इसी टाइप की मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक से related videos time to time मिलती रहे और आप अपने एग्जामिनेशंस में अच्छा परफॉर्म कर सकें। ओके, चलिए शुरू करते हैं। देखिए क्वेश्चन है कि यदि 5 मार्च 2021 को शुक्रवार था तो 4 अप्रैल 2021 को कौन सा दिन होगा। ओके, अब देखिए यदि हम इसको कैलेंडर की तरह हर महीने के सारे डेज लिख के सोल्व करने की कोशिश करें तो ये बहुत टाइम लेगा और उसके भी बावजूद ये आपका क्वेश्चन सही हो जाए उसकी कोई गारंटी नहीं है। लेकिन यदि हम इसको इसके मेथड से सॉल्व करें तो ये with in a few seconds बड़े आसानी से सॉल्व हो जाएगा। ऑलराइट, तो चलिए देखते हैं कि इसका मेथड क्या है। देखिए सबसे पहले आपको साल के महीनों में दिनों की संख्या मालूम होनी चाहिए, जैसे कि जनवरी में 31 दिन होते हैं, फरवरी में 28 और 29 दिन होते हैं। ऑलराइट, तो देखिए इस क्वेश्चन को अब सॉल्व कैसे करेंगे कि 5 मार्च 2021 से 4 अप्रैल 2021 के बीच के जितने भी दिन हैं दोनों को इंक्लूड करके उनको हम ऐड करेंगे। तो मार्च के महीने में कितने दिन होते हैं, टोटल 31 डेज होते हैं। और ये बोल रहा है कि 5 मार्च, तो यानी कि 5 मार्च को हमको इंक्लूड करना होगा। तो पहले कितने दिन जा चुके हैं, 4। तो यदि हम इन 4 दिनों को 31 में से हटा दें तो टोटल नंबर ऑफ डेज हमको क्या मिलेंगे, 27। ओके, और अप्रैल में टोटल दिन कितने होते हैं, 30, लेकिन हमको पूरे 30 को काउंट करने की जरूरत नहीं है, हमको केवल 4 अप्रैल तक का काउंट करना है। तो मार्च के महीने से कितने दिन हुए इस रेंज में, 27, और अप्रैल में कितने दिन हुए, 4। तो इन दोनों को अब हम जोड़ लेंगे, 27 plus 4 is equal to 31। Alright, अब देखिए टोटल नंबर ऑफ डेज हैं 31। अब आप सभी को मालूम है कि एक वीक में कितने दिन होते हैं, 7। तो अब हम क्या करेंगे, ये जो हमारे पास में नंबर ऑफ डेज का टोटल आया है, अब हम इसको 7 से डिवाइड कर देंगे। ओके, तो जब हम 31 को 7 से डिवाइड करेंगे तो क्या आएगा, सेवन फोर ज़ा ट्वेंटी एट, और इसके अलावा क्या बच रहा है? तीन। ओके, यानी कि ये पूरी तरीके से डिविजिबल नहीं है। और देखिए थर्टी वन क्या है? नंबर ऑफ डेज, और सेवन क्या है? Number of days in a week, यानी कि एक वीक है। तो थर्टी वन डेज में, इन टोटल डेज में कितने वीक हुए? Four weeks and three days. Okay, और देखिए वीक में क्या होता है कि सात दिन पूरे होने के बाद में अगला दिन जो होता है वो वही दिन होता है जिस दिन से वो वीक स्टार्ट हो रहा है। ऑलराइट, और ये फोर नंबर ऑफ वीक्स के अलावा हमारे पास में नंबर ऑफ डेज है थ्री। अब हम इनको देख लेंगे कि कौन से दिन पर कौन सा डे आ रहा है। तो देखिए एक वीक सात दिन का है, तो सात दिन पूरे होने के बाद में अगला दिन यानी कि पहला दिन क्या होगा? वही दिन होगा जिससे कि वीक स्टार्ट होता है। तो वीक का पहला डे क्या बनेगा? शुक्रवार। ओके, तो पहला दिन होगा शुक्रवार, दूसरा दिन होगा शनिवार और तीसरा दिन होगा रविवार। ओके, तो यानी कि चार अप्रैल दो हज़ार इक्कीस को रविवार होगा और ये हमारे इस क्वेश्चन का आंसर होगा। देखिए अभी आपको समझाने में ये थोड़ा टाइम लगा है, अदरवाइज जब आप इस पर थोड़ी प्रैक्टिस करेंगे तो आपको इस पर हार्डली सात से आठ सेकंड लगेंगे इस क्वेश्चन को सॉल्व करने में। ओके, थोड़ी सी प्रैक्टिस कर लीजिए और ये प्रैक्टिस हम आज की इस वीडियो में करेंगे और आगे आने वाली और वीडियोज़ में भी हम इस टाइप के और क्वेश्चन की प्रैक्टिस करेंगे। अब चलिए कैलेंडर में देखते हैं कि यदि पाँच मार्च को शुक्रवार था तो क्या चार अप्रैल को रविवार होगा या नहीं। ये चलिए चेक करते हैं और देखते हैं। तो देखिए पाँच मार्च को है शुक्रवार, जैसा कि आप कैलेंडर में देख रहे हैं, और चार अप्रैल को है रविवार। तो इससे आप ये वेरीफाई कर सकते हैं कि हमारे क्वेश्चन का जवाब बिल्कुल सही है। तो इस तरीके से हम इस क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। और देखिए अभी तो इसमें केवल तीस इकतीस दिन का ही अंतर आ रहा है, केवल एक महीने से दूसरे महीने में जा रहे हैं। और यदि इसने ये महीने बढ़ा दिए, जैसे कि वो चार अप्रैल का दिन ना पूछने की बजाय चार दिसंबर का दिन पूछ ले, तो फिर आप कैसे हिसाब लगाएंगे? It will take much time और एग्जामिनेशंस में आपको क्वेश्चंस बहुत तेजी से सॉल्व करने की जरूरत होती है। ओके, because आजकल टाइम बाउंडेशन बहुत ही स्ट्रिक्ट है। चलिए एक और क्वेश्चन देखते हैं, इससे आपको ये और अच्छे से क्लियर हो जाएगा। ऑलराइट, देखिए इस क्वेश्चन में ये पूछ रहा है कि यदि तीन अप्रैल दो हज़ार इक्कीस को शनिवार का दिन था तो आठ अगस्त दो हज़ार इक्कीस को कौन सा दिन होगा। ओके, अब देखिए इसमें इसने तीन चार महीने और आगे का पूछ लिया। तो यदि आप इसमें कैलेंडर की तरह सारे दिन बना के देखोगे तो it will take much time. Alright, तो हमको ये इस तरीके से सोल्व करना होगा। और देखिए ये बड़ा इंटरेस्टिंग मेथड है, इससे आप कितने भी मुश्किल क्वेश्चन को सोल्व कर सकते हैं। वो आपसे केवल एक दो महीने नहीं, एक दो साल आगे का और एक दो साल पीछे का किसी भी डेट का यदि वो आपसे दिन पूछे तो आप इस तरीके से बड़े आसानी से विद इन ए फ्यू सेकेंड्स इस क्वेश्चन का जवाब दे देंगे। ओके, तो हमको करना क्या है, वही तरीका है कि हमको total number of days count करने हैं और देखने हैं कि हर महीने में कितने कितने दिन बनते हैं। तो देखिए अप्रैल में टोटल नंबर ऑफ डेज कितने होते हैं, थर्टी, और इसमें हमको इंक्लूड कहाँ से करना है, थर्ड ऑफ अप्रैल से। तो यानी कि first of April and second of April को हमको छोड़ना है। तो यदि हम तीस में से दो दिन छोड़ दें तो अप्रैल के महीने में टोटल नंबर ऑफ डेज कितने बने, 28। और हमको कहाँ तक जाना है? एट्थ ऑफ अगस्त तक। तो अगस्त में बने 28 डेज, मई में बनेंगे 31 डेज एंड जून में बनेंगे 30 डेज एंड जुलाई में बनेंगे 31 डेज। और अगस्त में हमको कितने दिन लेने हैं? 8 दिन लेने हैं ओनली, पूरे 31 डेज नहीं लेने हैं क्योंकि हमको 8 अगस्त का उसने पूछा है कि कौन सा दिन होगा। ओके, अब देखिए हम इन सभी को जोड़ लेंगे, 28, 31, 30, 31 एंड 8। तो ये टोटल क्या बनता है? 128। अब देखिए 128 क्या है? नंबर ऑफ डेज। हमको इन्हें नंबर ऑफ वीक्स में कन्वर्ट करना है और देखना है कि कितने दिन बच रहे हैं वीक में। ऑलराइट, और उससे फिर हम हिसाब लगा लेंगे। यदि हम एक एक दिन का सबका संडे मंडे करने लग जाएं तो ये बहुत टाइम लेगा। और एक वीक में कितने दिन होते हैं? 7। तो अब हम 128 को 7 से डिवाइड करेंगे। तो जब हम इसको डिवाइड करेंगे तो क्या बनेगा? 7 वन जा 7 और रिमेनिंग क्या बचेगा? 5 एंड 8 एंड 7 8 जा 56। तो यदि हम इन टोटल नंबर ऑफ डेज को वीक्स में कन्वर्ट करें तो कितने वीक बनते हैं? 18 वीक्स एंड 2 डेज। अब देखिए एक वीक एंड होने के बाद में दूसरे वीक का जो पहला दिन होगा वो वही दिन होगा जिस दिन से वो वीक स्टार्ट हो रहा है। ओके, तो देखिए 18 सप्ताह के बाद ये 19वां सप्ताह चल रहा था, तो इसका पहला दिन क्या होगा? वही दिन होगा जो बाकी के वीक्स में पहला दिन था। और पहला दिन क्या था? शनिवार। तो पहला दिन है शनिवार और दूसरा दिन क्या होगा? रविवार। तो यदि 3 अप्रैल 2021 को शनिवार है तो 8 अगस्त 2021 को रविवार होगा, यानी कि संडे होगा। तो हमारे क्वेश्चन का आंसर क्या होगा? संडे। ओके, अब देखिए इस क्वेश्चन को सोल्व करने में कितना टाइम लग रहा है। कुछ भी नहीं करना हमें, हमें केवल ये महीने में नंबर ऑफ डेज पता होने चाहिए, जो कि बहुत सिंपल है, जो कि हम अपने चाइल्डहुड से पढ़ते हुए आ रहे हैं और उंगलियों पर हिसाब लगाते हुए आ रहे हैं। और आपको इनसे टोटल नंबर ऑफ डेज का समेशन यानी कि जोड़ करना है और फिर उन नंबर ऑफ डेज को नंबर ऑफ वीक्स में कन्वर्ट करना है। उसके लिए हमको क्या करना है? 7 से डिवाइड करना है। तो 7 से जितना डिवाइड हो जाएगा वो कंप्लीट वीक होंगे और बाकी के जो दिन बचेंगे वो उससे अगला वाला वीक होगा जो कि कंप्लीट नहीं होगा। और फिर हम उसमें इस तरीके से हिसाब लगा लेंगे कि ये वाला दिन कौन सा होगा। तो इससे हम बड़े आसानी से इस क्वेश्चन का जवाब दे सकते हैं। और देखिए 8 अगस्त को क्या होता है? ये हमारा इंडियन एयरफोर्स डे होता है। तो यानी कि 2021 में जो एयरफोर्स डे मनाया जाएगा वो कौन से दिन मनाया जाएगा? संडे को मनाया जाएगा। ओके, तो देखिए इस टाइप से इन क्वेश्चंस को हम सोल्व कर सकते हैं, जो कि बहुत ही सिंपल और इंटरेस्टिंग मेथड है। और हम आगे आने वाली वीडियोस में इसके और थोड़े हाई लेवल के क्वेश्चन सोल्व करेंगे जो इससे थोड़े डिफिकल्ट होते हैं। तो उनमें हम देखेंगे कि इन डिफिकल्ट क्वेश्चंस को कैसे बड़े आसानी से सॉल्व किया जाए। उसके लिए आप उन वीडियोस को मिस ना कीजिए और जिससे कि वो वीडियो मिस ना हो उसके लिए आप सब्सक्राइब और बेल आइकन पर क्लिक कर लीजिए और ऑल नोटिफिकेशन को एक्टिव कर लीजिए। एंड अभी आप एंड स्क्रीन पर जो वीडियो देख रहे हैं, these all videos are very very important for your examinations perspective. हम केवल उन्हीं टॉपिक्स पर वीडियोस बनाते हैं जो कि एग्जाम ओरिएंटेड होते हैं, जिनसे कि सेट पैटर्न के क्वेश्चंस हर बार सभी एग्जामिनेशंस में पूछे जाते हैं। सो आई होप आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव एंड वैल्यूएबल लगा होगा, और यदि अच्छा लगा हो तो प्लीज लाइक और शेयर जरूर कीजिए। And all the best for your examinations and that's all for today. Bye bye.